जी तो question 11 है How many five digits पहली बात ये कि अब हमने जो number बनाने वो कितने होने चाहिए five digits होने चाहिए तो इसका मलब ये कि आर हमारे रपास इस वकत क्या है five है जगे मैंने ये बिच में से space दे लिए मैंने ये क्यों space दे लिए क्योंकि question कुछ ऐसा था स्टेटमेंट ने एक्जेक्ट पढ़ें तो how many five digit multiples of five लिखा हुआ है मेरे खाल में यहां पर अगर how many five digit numbers लिख देता numbers multiple of five पांच का multiple होने चाहिए number तो जो number हमने बनाने वो पांच के multiples होने चाहिए can be formed from the digits अब इन digits को use करके हमने five digit number बनाने जो के पांच के multiples हैं multiple से मुराद पांच में divisible जो हैं when no digit is repeated साथ में यह कह दिया होगा कि digit आप किसी भी digit को repeat नहीं कर सकते उसने कह दिया होगा तो बात वही अब हर क्वेस्ट में आपको बताने पढ़ रही है कि digits की बाद को कि हो रही है objects की बाद नहीं हो रही है digits या symbols की बाद हो रही है तो ऐसा उसे लिखना पढ़ेगा कि आपने इन digits को repeat नहीं करना अगर यह नहीं लिखेगा तो उसका मतलब यह कि आप एक digit को एक से जादा बार भी ले सकते हैं एन पियार के फॉर्मला से तब question नहीं होगा लेकिन boxes वाले method से तब वह वाला question भी हो जाएगा वेराल अगली exercise में ऐसे questions आएंगे हम उनको भी देख लेंगे फिलाल digit is not repeated का मनलब यह कि हम किसी भी एक digit को एक से जादा बार Muse नहीं कर सकते और हमारे पास 5 है N क्या होगा हमारे पास इन डिजर्स को count करते हैं जो डिजर्स given है कितने बाला 1,2,3,4,5 जी N भी हमारे पास कितना है जी डिजर्स को मैं यहां पर लिख लेता हूं डिजर्स हमारे पास हैं 2,3,5,7 & 9 यह डिजर्स हैं शुकर जी इस बार इन डिजर्स में 0 नहीं आया वरना 1st box पे फिर से एक condition लग जाती क्योंकि अगर 0 1st box भी होता तो ऐसा number जिसमें 1st place पे 0 है वह actually 5 डिजर्स नहीं होगा वह 4 डिजर्स होगा तो 0 हमारे पास ही नहीं अगर नहीं है 0 तो उसका मलब यह है 1st box पे आपके पास कोई restriction नहीं है तो बनाते हैं जी पहले तो यह लिख ले note यानि कि जितने वेस से हम box को fill कर सकते हैं वही number हमने लिखा हुआ है box के अंदर box के अंदर जो digit हमने यूज करना है वो नहीं रखना तो 5 box बनाने पड़ेंगी जी हमें क्योंकि हमारे पास आर इस वकत 5 है 1, 2, 3, 4 और यह 5 जैसा कि मैंने आपको बताया कि first box पे कोई restriction नहीं है लेकिन यह भी आपको मैंने बताया था कि जिस box पे restriction लग जाएगी उस box को हमने पहले फिल करना है तो देखें जो कौसन की statement है उसको दोबारा पड़ते हैं कि कहीं किसी box पे कोई restriction तो नहीं लग रही हमें जो numbers निकालने के लिए कहा हुआ है उसमें एक different बात अब यह आगी है कि multiple of 5 जो हमारा number था वो 5 का multiple होना चाहिए था multiple of 5 तो देखना यह है कि वो कौन से numbers हैं जो 5 के multiples है वो कौन से numbers होते हैं जो 5 के multiples है यानि 5 पे divisible है जो 5 पे divide किये जा सकते हैं हम सब को पता है कि वो numbers जो 5 के multiples होते हैं यानि 5 जिन numbers को divide करता है उन numbers का जो last digit है last digit से मराद unit place मैं पहले बता चुक हूँ आपको last digit से मराद unit place यानि कि जिनका जो unit place है वो क्या हो क्या हो सकता है देखे unit place पे अगर फर्ज कर ले मैं 9 रख दूँ तो अब यहाँ पर कुछ भी है इसको बात की बात है हमने यहाँ पर क्या रखा जा सकता क्या नहीं लेकिन जो भी होगा unit place पे अगर 9 होगा तो यह number 5 पे divisible कभी भी नहीं होगा unit place पे 7 होगा तब भी यह number 5 पे divisible कभी भी नहीं होगा even in case of 2 and 3 अगर unit place पे 2 और 3 होगा तब यह number 5 पे divisible कभी भी नहीं होगा 5 पे divide करने के लिए किसी भी number का unit place है वो या तो ना चाहिए 0 या उना चाहिए 5 इसके लावा यूनिट प्लेस पे कोई भी और नंबर अगर होगा कोई भी और डिजिट होगा तो वो नंबर 5 भी डिविजिबल नहीं होगा तो हमने यहां पर करना है एडजेस्स किसको या 0 को या किसको 5 को दो चांस दो केसे हुए यानि इस box को fill करने के दो बेस हुए 0 या 5 दो बेस बिलकुल नहीं दो बेस नहीं एक वे क्योंकि 0 हम यूस तब कर सकते हैं अगर हमें digits में से इन digits में जो जो गीवन हैं उनमें 0 भी मजोद होता और zero हमें given ही नहीं है लहाज़ हमारे लिए काम जो है बहुत असान है हम यहाँ पर एक ही digit है हमारे पास जो यहाँ पर fill किया जा सकता है वो कों सा digit fill किया जा सकता है? 5 लेकिन यह मैंने क्या कर दिया? मैंने तो गलत कर दिया इसका तो मतलब यह है कि इस बॉक्स को fill करने के 5 ways है क्योंकि मैंने यह बोला हुआ है कि बॉक्स के अंदर जो हमने नमबर रखना है वो उस बॉक्स को fill करने की तदाद है अगर मैंने 5 रख दिया है तो 5 ways से इस बॉक्स को fill किया जा सकता होगा ऐसा हर्गिस नहीं है इस box को fill करने का एक way है यानि इसमें रखना 5 है तो रखना 5 है, मैंने इसके अंदर 5 रखना नहीं रखना क्या है? एक कि box के अंदर मैंने वो नमबर रखना है जो कि उस box को fill करने की तदाद होगी मैं बार बार लाजमी ये बार बता देता हूँ ताके आप लोग यहाँ पर disturb ना हो आप लोग confused ना हो यहाँ पर कि बॉक्स को तो हमने 5 से फिल करना था तो हमने 1 की यूज कर लिया 1 इस बॉक्स को फिल करने की तदाद है A की नमबर ऐसा है जिसे आप इस बॉक्स को यूनिन प्लेस को फिल कर सकते है वो 5 है तो एक ही नमबर ऐसा है तो यहाँ पर क्या आना है एक आना है पांच नहीं आना जिस बॉक्स पे कंडिशन लग रही थी उसको मैंने पहले फिल कर दिया उसको उसके लिए एक ही चांस था तो उसके लिए नमबरों फेस कितने होगे बाकी बचे चार इनमें से अब किसी भी बॉक्स को पहले फिल कर लें इसे अब कोई फर्क नहीं पड़ता किसी भी बॉक्स पे कोई कंडिशन एसस नहीं लग रही है तो क्या करना है जी कितने डिजर्स बचेंगे वरपस वान टू टू त्री और फॉर चलें यहीं से शुरू कर देते हैं राइट से तो इस बॉक्स को फिल करने के कितने वेज होंगे जी चार इस बॉक्स के लिए कम हो जागा क्योंकि हमने डिजर्स रिपीट नहीं करना इस बॉक्स के लिए भी एकम हो जागा 2 और इसके लिए रह जाएगा 1 by fundamental principle of counting कितने होंगे जी इन सब को मुटिप्ला कर लिया जाएगा 1 मुटिप्ला बैट 2 मुटिप्ला बैट 3 मुटिप्ला बैट 3 मुटिप्ला बैट 4 मुटिप्ला बैट 1 तो यह actually 4 का factory बन जाएगा that is 24 जी question 12 है in how many ways can 8 books including 2 on English हमार पास total कितनी books है जी 8 books है कहीं आपको ये तो नहीं लग रहा के total books 10 है क्योंकि 8 वहां पर है और 2 यहां पर है 8 और 2 दस होगी जी बिलकुल नहीं उसने लिखा हुआ है 8 books including 2 on English 8 books हमार पास total जिन में से 2 English की है तो मतलब बाकी है जो English की books नहीं है वो छे है total हमार पास books कितनी होंगी 8 ही होंगी 2 on English be arranged on a shelf हमने इनको arrange करना है shelf पे तो जब हमने books को arrange करना है तो definitely question arrangement का है याने के permutations का है in such a way that the English books are never together English books are never together English की books को इकठे नहीं आना सबसे पहली बात यहां पर यह देखते हैं कि हमारे पास N कितना है जी N हमारे पास 8 है R कितना होगा 8 books है उनमें से कितनी books को हमने arrange करना है तो ही भी उसने का हुआ है art की art books को arrange करना है तो art भी हमारे पास क्या होगा art ही होगा अब जो books हमें given है उनमें से दो books हमारे इंग्लिश की है और बाकी जो 6 books हैं वो हमारे पास किस की है हमें नहीं पता ना कहा हुआ है ना हमें यह बास सोचने के ज़रूरत है हो सकता है वो तमाम की तमाम बुक्स एक ही सब्जक्ट में हो लेकिन हमें इतना पता है हो सकता है डिफरेंट सब्जक्स की हो लेकिन हमें इतना पता है कि उनमें से दो बुक्स हैसी है जो के दो इंग्लिश की है बहराल हमें बनाने पड़ेंगे जी आठ बॉक्स इससे पहले कि मैं बॉक्स बनाऊँ मैंने जो रिस्टिक्शन है वो जो हर कॉस्टन में हम यूज करते हैं नोट एक लिखना पड़ता है कि बॉक्स के अंदर हमने क्या लिखना है बॉक्स को फिल करने के वेज लिखने तो इसको लिख लेते हैं नोट एक यहां पर चुके पिछले तीन चार कौस्टन अबने असे की हैं जिन में वो कहता था कि दिज़िस नौट रिपीटड, ता लेटर इस नौट रिपीटड, नौट रिपीटड की बात की थी और हर बार मापको यह ही कहता था कि कुछ यहां पर डिज़िट्स की और लेटर्स की बात हो रही है असलिए उसने कहा हुआ है ये repetition आपको allow नहीं है, यहां नहीं कहा हुआ, आप देसकते हैं, यहां पर उसने, गतन आपको नहीं कहा हुआ, कि repetition allow आपको है या नहीं, नहीं कहा हुआ, तो क्या ख्याल आपका, आपको repetition allow है या नहीं, question की statement बताएगी, या question की, हमें nature बताएगी, nature क्या है question की, हमने जिन चीजों को arrange करना है, बुक्षल पे वो books हैं, वो objects हैं, वो objects हैं, तो by nature ही आप चेक करें, एक object फर्ज़ कर लें, English की एक object है, वो मैंने first place पे रख दी हुई है, तो अब वो ही English की book मैं first place पे चुकर रख दी है, तो उसको मैं साथवी place पे नहीं रख सकता, उसको मैं छटी place पे नहीं रख सकता, क्योंकि मैंने वहां रख दी हुई है, तो object जो है, वो तो आप जो है, एक से ज़्यादा बार use नहीं कर सकते हैं एक arrangement में, जाहर है जी, उसका कहना या ना कहना बेकार है, understood है, कि आप किसी भी object को repeat नहीं नहीं कर सकते हैं, इस इसका ध्यान रखेगा जहन में, तो करना हमने क्या है जी, चुकि 8 box को range करना है, हमने बना देनी है जी, 8 boxes बना देंगे जी, 8 boxes बन चुके हैं जी हमारे पास, तो अब जी, काम कुछ यूँ था, कि ऐसा question पहले भी आया था, और यहां पर उसने मैं कहा वावाए कि English की जो books हैं, दो books हैं, जी English की, फर्स कर लें, वो जो English की दो books हैं, उन में से एक E1 है और दूसरी E2 है, तो वो कहला था है, इन दो books ने एक अठे नहीं आना, इस तरीके से हमने range में बना नहीं है, कि English books are never together, इनको हमने एक अठे नहीं adjust करना, क्या करना गया था ऐसा कोसन हमने पहले किया है, मैंने आपको बताया था, याद करें जिन में 2 और 8 ने कठे आना था, तो मैंने आपको कहा था, अगर आपको कोसन सरफ ये कहा होता, कि 2 और 8 ने कठे नहीं आएंगे, तो अब क्या करेंगे, आप total arrangements निकालेंगे, वो पहले भी निकाले जा सकत दो जाने कर था, पहले मैं definitely वो arrangements निकालोंगा, जिन में English की books से कठी आएंगी, total arrangements निकालोंगा, फिर मैं subtract कर दूँगा total arrangements में से, उन arrangements को जिन में English की books कठी आएंगी, तो definitely मेरे पस वो बी arrangements आजाएंगे, जिन में English की books कठी नहीं आएंगी, तो जी हम ये लिख देते है, number of total arrangements number of all possible arrangements तुमाम arrangements की तदाद पहले निकालेते हैं कैसे निकालने हैं तुमाम arrangements की तदाद, 8 boxes यहां पर तुमाम जो के रेंचमस बनाने जा रहे हैं तो आब box's बनाने की बजाए अगर Simple AIDS, AIDS पी एट बनाके करने तो भी कोशन हो जाएगा लेकिन चलें बौक्स बनाके कर रहे हैं तो भी, शक्र बॉक्स बनाके कर लेते हैं। तो हमारे पास जी फस्ट बोक्स को फिल करने के मारपस कितनी बोक्स से टोटल आठ तो आठ वेज होंगे फिर साथ रह जाएंगे फिर छे फिर पांच फिर चार फिर तीन फिर दो फिर एक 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 काम होता जाएगा कि अगर आप इस पार्ट को एड़ पी एड़ करके करेंगे तो भी हो जाएगा और इसी हो जाएगा अब जैसे मरजी कर सकते हैं बता में न दी आपका आपकी अपनी जो है वो खाहिश है यहां जैसे मरजी कर लीजेगा तो क्या करेंगे बाइफ फंडामेंटल प्रिंसपल अ तो जीरो के बराबर है यह हमारे पर टोटल अरेंजमेंट्स आ जाती है उसके बाद हमने हैडिंग दे लेनी है हमने वह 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 बहुत नकाले जिनमें इंग्लिश की बुक्स इकठी आएंगे हमने वह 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 बहुत नकाले नहीं है जिनमें इंग्लिश की बुक्स इकठी आएंगे तो क्या करेंगे वही काम आठ हमने बना ली आठ हमने बना ली बॉक्स या प्लेस बना ली जी क्या करना है चूंकि इंग्लिश की बुक्स को एकठी अड़्जस करना है तो जैसे मैंने पहले कहा था हमने क्या करना है जी दो बॉक्स को मिला कर एक बॉक्स मना लेना अब इस बॉक्स को हम किन से फिल कर सकते हैं English की दो books थी, E1, E2, या फिर E2, E1 से, यानि इनको भी दो आपस में permute कर सकते हैं, range कर सकते हैं, तो exactly जी, मैंने पहले भी बताया था, इसको कितने ways से fill कर सकते हैं, दो ways, दो के factorial यानि दो ways से, तो बाकी आपके पस कितने books बचेंगी, 6 books बचेंगी, तो इस box को fill करने के 6 ways हों हैं, इसके लिए 5, इसके लिए 4, 3, 2, और 1, एक छोटा सा काम, मैंने पहले भी बताया था आपको, कि ये जो box है, जिन में English की books है, इन्होंने कठे तो आना है, लेकिन अभी हमने वो वाली arrangements नहीं मनाई जिन में, हमने सर्फ वो वाली arrangements मनाई जिन में, ये books first number पे आ रहे हैं सबसे पहले, लेकिन ये यहां पर भी हो सकता था, यहां पर भी हो सकता था, ये कठे आना था दोनों ने, लेकिन इनकी location कहीं पर भी adjust की जा सकती थी, तो total boxes को count कर ले कितने, 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7 boxes हैं, तो हम साथ से इनको करना पढ़ेगा, multiply, तो अब fundamental principle of counting लगा ले, by कितने बन जाएगी जी, 2 factorial into 6 into 5, 4, 3, 2, 1 and 7, ये जी 7 का factorial बन जाएगा, यहां से यहां तक 50-40 होता है, 50-40 को 2 से कर देंगे, multiply, 10080 हमार पस, वो arrangements आजाएगी, जिनमें दो जो books हैं, English की वो एकठे आएगी, लेकिन अब हम अपने असल question की तरफ आते हैं, question नमारा ये था, कि हमने English की books को एकठे नहीं रखना था, तो हमें क्या करना पढ़ना था, total arrangements में से, उन arrangements को माइनस करना पढ़ना था, जिनमें English की books कठी हैं, तो एक काम हमें, आ this will be equal to total, आपके पास arrangements जो के बनी थी, 40320, minus कर देंगे, वो arrangements जिनमें English की books कठी थी, वो कितनी थी, 10080, इनको minus करने से हमारे पास answer आजाएगा, 30240, ये हमारे पास answer आजाएगा, झेल खिए आजाएगा.